Logic building in 90 days के डे थ्री में जो प्रॉब्लम थी उसका नाम था Game with Integers और codeforces से ली गई ये Problem solution वीडियो है ये। सो अगर आपने अभी तक ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करी है तो पहले जाइए प्रॉब्लम सॉल्व करिए, और अगर सॉल्व कर ली है तो let's talk about solution. So Vanya और Vova are playing a game. Players are given an integer and on their turn the player can add 1 to the current integer or subtract 1. ए, अपनी टर्म पे एक नंबर गिवन है स्टार्टिंग में, अपनी टर्म पे वन बढ़ा सकता है या वन घटा सकता है। The player take turn, Vanya start, Vanya start करती है। इफ आफ्टर वान्यास, वान्या के मूव के बाद the integer is divisible by three then he wins. If ten moves have passed and Vanya has not won then Vova wins. Okay, so question कह रहा है कि हमें स्टार्टिंग में एक नंबर गिवन होगा, वान्या और वोवा एक गेम खेल रहे हैं। अपनी चांस में ये इस x को बढ़ा के x प्लस वन कर सकते हैं या x को घटा के x माइनस वन कर सकते हैं। बारी बारी से दोनों अपनी टर्न चलेंगे। वान्या सबसे पहले स्टार्ट करेगी या करेगा जो भी है, और अगर वान्या के चलने के बाद जो x आता है ये अगर तीन से डिवाइड हो जाता है तो इसका मतलब वान्या जीत जाएगी। सो प्रिंट वान्या जीत जाएगी, और अगर ऐसा नहीं होता तो दस चांस के बाद मेरा वोवा जीत जाएगा। एक काम करते हैं, x एक नंबर लेते हैं, नंबर सपोज लेट्स टेक ट्वेल्व, ट्वेल्व क्या थ्री से डिवाइड हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। नंबर लेते हैं थर्टीन, थर्टीन क्या थ्री से डिवाइड हो रहा है? नहीं हो रहा है। नंबर लेते हैं फोर्टीन, क्या फोर्टीन थ्री से डिवाइड हो रहा है? नहीं हो रहा है। और एक और चीज़ बोली गई है, x बढ़ाया जा सकता है, x घटाया जा सकता है। अगर हमारे पास कोई नंबर है सपोज थर्टीन, क्या एक ऑपरेशन में हम इस थर्टीन को ऐसा बना सकते हैं कि ये थ्री से डिवाइड हो जाए? बिल्कुल, थर्टीन को ट्वेल्व कर दो, और फोर्टीन को अगर आपको बनाना है तो फोर्टीन को आप फिफ्टीन कर दो। इसीलिए ये x plus one x minus one की कंडीशन दी गई है। सो, बीच में अगर कोई नंबर है तो इस नंबर को या फिर आप एक बढ़ा दो या फिर एक घटा दो। अगर ये नंबर स्टार्टिंग में थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा है सो डेफिनेटली इन दोनों में से एक तरीके से ये थ्री से डिवाइड होने लगेगा। सपोज एक नंबर है फिफ्टीन जो कि ऑलरेडी थ्री से डिवाइड हो रहा है, अब आप इसको बढ़ाओगे सिक्सटीन होएगा, घटाओगे फोर्टीन होएगा। सो अगर कोई नंबर पहले से थ्री से डिवाइड कर रहा है तो बढ़ाने या घटाने किसी पे भी हो थ्री से डिवाइड नहीं होगा, सिंपल सी बात है। अब वान्या पहले चांस चलेगी, हमें क्वेश्चन में क्या गिवन है कि T number of test case है और हमें एक एन दिया जाएगा। एन का मतलब क्या है? स्टार्टिंग नंबर या एक्स दिया जाएगा, जो भी कह लो आप। अगर वान्या जीती तो हमें फर्स्ट प्रिंट करना है, वरना सेकंड प्रिंट करना है। ओके, सो अगर एक काम करते हैं, कुछ नंबर लेते हैं। नंबर मेरा थ्री है, थ्री है, नंबर थ्री दिया गया। चांस पहले आई वान्या की, तो वान्या थ्री को या फिर बढ़ाएगा या घटाएगा। सो थ्री को उसने फोर करा या टू करा।
अब चांस वापस से आई वोवा की, वोवा ने वापस से फोर को थ्री कर दिया, या अगर वान्या ने थ्री को फोर किया था तो वोवा वापस से फोर को थ्री कर देगा, क्योंकि वोवा चाहेगा कि इस चांस को जितना ज़्यादा लंबा खींच सकें उतना सही, क्योंकि अगर टेन मूव्स में वान्या जीत नहीं पाई तो वोवा जीत जाएगा। सो वो वोवा की स्ट्रेटजी होगी कि वो इस जो गेम चल रहा है इसको लंबा से लंबा खींच सके। सो अगर थ्री पे स्टार्टिंग में थ्री मिला, वान्या ने थ्री को फोर किया या थ्री को फाइव किया, तो वोवा चाहेगा वापस से इसे पलट के थ्री कर दे। और वान्या के चलने के बाद अगर थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा है तो वान्या कभी जीत ही नहीं पाएगी। सो थ्री के केस में वान्या नहीं जीत पाएगी। फाइव अगर मिल गया तो क्या वान्या जीत पाएगी? बिल्कुल जीत पाएगी। फाइव को अगर उसने सिक्स कर दिया थ्री से डिवाइड हो जाएगा, बिल्कुल। हंड्रेड के केस में देखते हैं, हंड्रेड थ्री से डिवाइड हो रहा है, नहीं हो रहा है। सो हंड्रेड को वान्या नाइन्टी नाइन कर देगी। Nine hundred ninety nine already divide कर रहा है तो नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन को वान्या या फिर एक बढ़ाएगी थाउजेंड करेगी या फिर नाइन नाइन्टी एट कर देगी, वो वापस से चेंज करके नाइन नाइन्टी नाइन कर देगा। तो जो मैं सिंपली देख पा रहा हूँ कि अगर कोई नंबर थ्री से डिवाइड हो रहा है इन द स्टार्टिंग तो वान्या कभी जीत ही नहीं पाएगी, और अगर कोई नंबर थ्री से डिवाइड नहीं हो रहा है तो पहली चांस में वान्या उस नंबर को थ्री से ऐसा नंबर बना देगी कि वो थ्री से डिवाइड हो जाए, एक जोड़ के एक घटा के। सो बहुत सिंपल सा सोल्यूशन है कि अगर नंबर जो स्टार्टिंग में गिवन है अगर वो थ्री से डिवाइड हो रहा है तो वान्या जीत जाएगी। सो प्रिंट फर्स्ट में प्रिंट कर दूँ, सॉरी सॉरी ये ये गलत है। अगर तीन से डिवाइड ना हो रहा हो नंबर तो वान्या जीत जाएगी और फर्स्ट प्रिंट कर दूंगा, वरना मैं सेकंड प्रिंट कर दूंगा। सिंपल है, सिंपल है, सिंपल है। तो एक काम करते हैं, कोड कर लेते हैं इसका। कोड मैं पाइथन में कर रहा हूँ, but I will provide the code in C plus plus as Java as well in description, so no worries. So एक टी लेते हैं, टी को इंट इनपुट कर देते हैं, टी बार टेस्ट के चलाते हैं। So for I in range T, हर बार एक एन लेते हैं, एन होगा इंट इनपुट। अगर मेरा एन थ्री से डिवाइड हो रहा है इसका मतलब वान्या जीत नहीं पाएगी, वोवा जीतेगा। सो मैं सेकंड प्रिंट करूँगा, प्रिंट सेकंड। कई बार ध्यान रखना पड़ता है कि जो आप आउटपुट दे रहे हो उसमें देखिए फर्स्ट कैरेक्टर ही कैपिटल है, बाकी स्मॉल है, तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखना पड़ता है, वरना प्रिंट आप फर्स्ट कर दोगे first. Okay, now simple, let's copy this and let's paste this. First second first first second first first second first first second first, बिल्कुल सही। Now let's submit this code. वैसे तो मैंने ऑलरेडी सबमिट कर दिया, बट बिल फिर भी कर लेते हैं। Solution has been submitted successfully और एक्सेप्ट भी हो गया। सो प्रॉब्लम खुद से सॉल्व करो। सो, इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेना, नेक्स्ट वीडियो में हम नई प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे, डे फोर का सोल्यूशन। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।